नमस्कार, क्रांती ओरेसा में आपका स्वागत है राजू पार्प में उदास बैठा था आज उसके दोस्त खेलने नहीं आये थे राजू के पास एक गेंड थी, किन्तु बैठ और मित्र नहीं थे वो हकेले ही गेंड के साथ मायूसी से खेल रहा था पार्प में अन्य बालक भी क्रिकेट खेल रहे थे किन्तु राजू उन्हें जानता नहीं था इसलिए वह केला ही कभी गेंड से खेलता और कभी बैठ कर उन बालकों को खेलता हुआ देखता रहता कुछ देर बाद सामने खेल रहे बालकों की गेंड पर उसके एक बंद घर में जागिरी वहां से गेंड के लौट का आना असंभव था और कोई बालक उसे लेने के लिए भीतर भी नहीं जा सकता था अब उन बालकों का भी खेलना बंद हो गया वह सबी उदास हो गए क्योंकि अब वह भी क्रिकेट नहीं खेल सकते थे उन बालकों की नजर राजू के उपर गई जिसके पास गेंड थी फिर क्या था उन लोगों ने राजू को खेलने के लिए अपने पास बिला लिया राजू खेलने में अच्छा था इसलिए काफी बहतरीन शौट लगा सकता था गेंड को पकरने के लिए और बालकों की आवश्यकता हुई जिस पर पार्क में खेल रहे और बालक भी उनसे जो गए और फिर देखते देखते दो बल बंग गया इस प्रकार राजू की एक नई क्रिकेट टीम तयार हो गए